Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Sourav Samajik all rounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें।
तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पलक झपकते ही आपको याद हो जाएंगे।
तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, द्रव्यमान और भार में अंतर बताइए। द्रव्यमान और भार में अंतर बताना है, बिल्कुल लगभग सेम ही होते हैं, थोड़ा सा का अंतराल होते हैं, ध्यान दीजिए। द्रव्यमान और भार में अंतर बताना है। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने भूल चुके हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबा दे, नहीं तो ये चैनल आपके हाथ से निकल जाएंगे और सर्च करते करते परेशानी में पड़ जाइएगा। तो एक तरफ लिख देना है द्रव्यमान, एक तरफ लिख देना है भार, ताकि अंतर में इस तरह से लिखने से बहुत ही बेहतर होते हैं और याद भी करने में अच्छा होते हैं। ध्यान दीजिए, किसी वस्तु में विद्यमान मतलब मौजूद पदार्थ के परिमाण को उस वस्तु का द्रव्यमान कहते हैं। किसी वस्तु को पृथ्वी जिस बल से अपने केंद्र की ओर खींचती है उसे उस वस्तु का उस स्थान पर भार कहते हैं। उसे उस स्थान पर उस वस्तु को क्या कहते हैं? भार। दूसरा पॉइंट, इसमें वस्तु का जड़त्व की माप होती है। इसमें जो होता है वस्तु के जड़त्व का सिर्फ माप होती है। इसमें गुरुत्वीय बल की माप होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स की क्या होती है, माप होती है। इसके बाद हो जाएंगे तीन नंबर में, अक्षांश, ऊंचाई, गहराई या स्थान बदलने से यह सामान्यतः नहीं बदलता है। ध्यान दीजिएगा, अक्षांश, ऊंचाई, गहराई या स्थान बदलने से यह सामान्य, सामान्यतः नहीं बदलता है। अक्षांश, ऊंचाई, गहराई या स्थान बदलने से यह बदल जाता है। यह एक अदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है। अदिश सदिश किसे कहते हैं ये भी आपको जानकारी दे दिया जाएगा। इसकी माप साधारण तुला से करते हैं, इसकी माप कमानीदार तुला से करते हैं। द्रव्यमान का एसआई मात्रक केजी होता है, तो भार का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। और एक चैनल होगा इंग्लिश में मैजिक डॉक्टर, उसे आप सब्सक्राइब करने भूल चुके हैं तो बहुत बड़ा आप यानी कि पूरी तरह से आप खतरा ले लिए, क्योंकि वो चैनल आपके लिए संजीवनी बूटी साबित होंगे। और वीडियो पसंद हुआ तो लाइक कर दें और किसी भी तरह के वीडियो के लिए आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं।